शाम के साड़े छे बच चुके हैं आई पेल फीवर के साथ मैं हूँ दिपान शुमदान और स्टूडियो में मेरे साथ हैं पूर्व क्रिकेटर सुरेंदर खना जी स्वागत है आपका बहुत बहुत आई पेल फीवर के स्टूडियो में तमाम पहलू पर चर्चा करेंगे चैदरबाद और दिल्ले डेडेविल्स के बीच एक शाम में मैच होना है कल जो मैच हुआ उस पर तमाम पहलों पर चर्चा करेंगे एनलेसिज करेंगे आफर यू कहें कि पोस्ट माटम करेंगे पूरा रेपोर्ट का तो चली शुरुआत करते हैं आज के इस खास कार कल आईपेल में खास मुकाबला हुआ दो टीमें आपस में टकराई मगर जो गैप रहे गया है वो सिर्फ और एक सिर्फ कैच का यहां क्या है पूरा माजरा आईए देखते हैं खास रुपोर्ट आईपेल सीजन साथ का ग्यारवा मैच देखने को मिली कांटे की टकर एक कैचने के क्यार को जिताया मैच शार जहां के इतिहासिक मैदान पर कल एक कांटे का मैच हुआ जिसमें रॉयल चैलेंजर्जर्ज के कप्तान कोहली ने टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया शुराद भी कोहली के टीम के अनुरूब रही केके आर के कप्तान गंभी लगातार तीसरी बार बिना खाता खोले ही पवेलियन लोट गए पांडे भी कुछ कमाल नहीं दिखा पाए और केके आर के लिए टेंशन का माहौल बन गया लेकिन इसके बाद आईपेल सेवन का पहला मैच खेल रहे लिल्ले जैक कैलिस के साथ मिलकर तीसरे विकेट के लिया सिरन की साज़ दारी करके केके आर को श्रुवाती जटकों से उबारा जिसके बाद केके आर जैसे तैसे 150 रन बनाने में सफल रही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलूर की तरफ से वरुन आरोन ने 16 रन दे कर तीन विकेट लिए जबा में बेंगलूर की तरफ से क्रिस गिल लगातार तीसरे मैच में नहीं खेल पाए लेकिन बेंगलूर की नई सलामी जोडी ने निराश नहीं किया और योगेश टकावले और पार्थी पटेल ने पहले विकेट के लिए सरसट रन जोड कर बेंगलूरू को अच्छे शुवाद दिलाई इसके बाद कप्तान विराट कोहली और युवराज सिंग ने 55 रन की साज़दारी की जिससे टीम की जीत आसान लग रही थी लेकिन क्रिकेट अनिश्चित्ताओं का खेले हो जब लगने लगा कि मैच एक तरफा हो चुका है तब ही मैच का रुख पल्टा बेंगलूरू को जीत के लिए आखरी ओवर में नौ रन बनाने थे गेंद विने कुमार के हाथ में थी पहली तीन गेंद पर मैस तीन रन ही बने और आखरी तीन गेंदों पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलूरू को च्छार रन बनाने थे चौथी गेंद पर डिविलियर्स ने एक शांदार स्टॉक खेला लेकिन क्रिस लिन ने आई पी एल स्ट्री की सबसे भेतरीन कैच में से एक कैच ली और नसिप डिविलियर्स को आउट किया बलकि जीत की पट्री पर सवा रॉयल चैलेंजर बेंगलूर्ट के हाथ से जीत छीन ली लेकिन दो गेंद में तीन रन ही बना पाए और इस तरह चार घंटे के स्मैश में मात्र पांच बिनिट में जीत के क्यार के नाम कर दी नेपांशु मदान जीया नियूस तो खना जी कल ये जो एक कैच लिया क्रिस लिन ने आस्ट्रेलिया खिलाडी ने वो कहीं न कहीं दोने यह टीमों के बीच में जो डिफरेंस रा बिकोस रंस तो बराबर हो गए थे डेट्सों रन कोई कम नहीं होते हैं ऐसे मैचस में और फाइटिंग टोटल था उसके बीच में आखरी दो भी देखें उन्होंने भी बहुत अच्छे-चे कैचिज लिए और यह दिन की बात भी होती है लिन ने बैटिंग भी बहुत अच्छी की थी और हम कहीं न कहीं वो गेन जिस पर सुनील नारायन ने बोल्ड किया था विराट कोली के उसके लिए तो टरनिंग पॉइंट आप पहले अपने नीज पे आगए और उसके बाद उन्होंने जो है चलांग लगा के कैच पकड़ा इस तरह के जो कैचिज हैं वो दरशाते हैं कि फिल्डिंग कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और उसके साथ-साथ जो है एक फ्रेज है कैचिज विन मैचे और वो यह यहां पे जो है बिल्कुल सभी सावित हुआ और तारीफ करनी होगी लिंग कि अनुमान लगाया था क्या आपको लगता था कि यहां से मैच पर सकता क्योंकि आप चारिकता है बाकी रहे थे जब यूवराज सिंग और विराट कोली का बला चल रहा था सुने नारायन ने वह जो है वो भी अच्छे लगाते हैं राइट लेट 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 कॉंबिनेशन है तो वह मैच जीतेंगे लेकिन तारीफ करनी होगी आंत में फिल्डिंग साइट की कप्तान गम्हीर की भी कि उन्होंने अपने नर्व्स पे कंट्रोल रखा अच्छा निरने लिया और अच्छ प्रेशर नहीं होगा जब अगली बार मैदान पर उतरेंगे देखिए फॉर्म की बात होती है अर्ली पार्ट अफ दे इनिंग्स में जब आप वहां पे टिक ही नहीं आप जल्दी आउट होगे पहली गेंदी अच्छी पड़ गई आपको और मैं समझता हूँ जब कर दी अपनी रिटार्मेंट तो यह नामों से नहीं चलती है यह मैदान में जाके आपको जो है वहां पे समय बिताना पड़ता है और गंबीर बड़े प्लेयर है जैक कैलिस से महान खिलाडी उनके पास हैं उनकी तरफ देखेंगे और उनसे सीखेंगे कि कुछ ओवर कुछ समय पिछ पे बिताना पड़ेगा रंस बनाने के लिए और आम शूर कि वो जरूर रंस बनाएंगे फार्म में आएंगे और बड़े खिलाडियों की यही खुवी होती है खास्ताव से एक बात और भी देखने में आई है कि जब पिछली वार हम देखे थे जो खिलाडी इस को नहीं लिया गया डेकन चार्जर से खेले फिर संराइजर हैदराबाद होगी उससे भी खेले अब जब आये हैं तो फिर भरपूर लुट्फ उठा रहे हैं के के नाई ट्रैडर्स का जो कि उनको मौका मिला और भरपूर उनने बले बाजी भी की शाथ में मैस्ट टर्निं 2020 वर्ल्ड ओवर जहां भी होती है देश के लिए आप खेलते हैं पूरे साल भर अगर टीम में भी रहें तो आपको उतने पैसे नहीं मिलते जितने यहां पे दो महीने में आपको मिल जाते हैं और एफ़र्ट बहुत कम लगाना पड़ता है और वो खिलाडी खास कर जो पर स्टार बनाती है तो वो जजबाव में हो जाता है कि मैं अच्छा परफॉर्म करूं इस ऑपर्चुनिटी को ग्रैब करो अच्छा खिलाडी वही होता है जो बाके को चौका लगाए अगर गेंदवाजी की बात करें तो वरुन आरोन ने कल खासा कमाल दिखाया तेज गेंदवाजी करते हो तीन विकेट जटके 16 रन दे करके और 26 रन दे करके दो विकेट लिए सुनिल नारायन एज यूजवल उनका तोड़ ही नहीं है 17 रन दे करके एक विकेट जैसे ही वो आते हैं रनो पर मानो अंकुष लग जाता है बहुत ही आउटस्टेंडिंग गेंदवाजी का मिजाहरा है खासकर जब विराट कोली युवराज जो स्पिन के बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं और अच्छी विकेट्स के ओपर गेंदवाजी करना और उनको रोकना मैं समझता हूँ कि अपने आप में एक बहुती काबले तारीफ चीज़ है और एक अजूबा बनके वो वर्ल्ड क्रिकेट में उबरे हैं सुनील नारायन और बलेबाजों को बहुत दिक्कत होती है कि उनकी गेंदवाजी को रीड करना एर में भी और आफ दे विकेट भी तो ये दर्शाद है कि किस तरह से उन्होंने मैच को टर्न किया और मात 17 रन दिया अपने चार ओवर में आउटस्टैंडिंग बलेबाजी की उसके बाद कैच ऐसा लिया जिसने मैच पलट दिया पासा पलट दिया और केके आर को चीट दिला दी चबड़े से चीनली जीत बंगलोर रोयल चालंजर के कल के प्लेबाजी में करामत दिखाया है जिस तरह से उनके फिल्डिंग स्टैंडर्स सेट अप किया है आपको लगता कि एक नई यूनिट प्रदान की है केके आर को एक अच्छा एकसाइटिंग फ्लेइर 2020 का नजर आया है सामने अन्नोन कमोडिटी जब तक आप होते हो औपोजीशन को शायद पता नहीं होता गेंबाजों को पता नहीं होता कि ये क्या करते हैं जब दो-चार मैच खेलेंगे तो इनका तोड निकाल लेंगे बट प्रेशर भी आजाता है जब आप एक मैच में इतनी अच्छी प्रफॉर्मेंस देते हैं आपकी टीम वाले हर मैच में आपके चाहने वाले हर मैच में चाहेंगे कि आप उसी तरह प्रफॉर्म करें एक बात नहीं समझ में आती जब आपके फ्रेंचाइजी के लिए बिक्वाली होते है खिलाडी जो आक्शन होती है उस समय आपके पास कुछ टेकनिकल्स क्यों नहीं होते है जो कि खेल की जानकारी रखते हैं साथ में जो डुमेस्टिक सर्किट को फोलो करते है जैसे कि अगर क्रिसलन की बात करें तो मुझे याद आता है कि कंदुरोता मरून्स श्रलंगा की एक टीम है जब SPL हुआ था श्रलंगा प्रीमेर ली उसमें भी ये खिलाडी खेला था और लाजवाब प्रदर्शन किया था इस खिलाडी ने धुमधार बले बाजी की थी और मुझे आदा था एक माच में 27 सरंद पर जब चिप्स वर डाउं तीन आउट हो गय थे ये बले बाजी करने आए और वहां से 170 कर दिया और वहां से जीत करके मैच गए तो इस तरह के खिलाडी क्यों आकर्शन केंदर का नहीं बनते हैं जो टेक्निकल एनलेस्ट आपके साथ होते हैं कि आपको एक दो एनलेस्ट ऐसे नहीं लेने चाहिए जो टीम को लगातार हम डुमेस्टिक सरकेट की बात करें तो उनको वाच करते हैं ताकि वहां की जो कहीं न कहीं टैलेंटिड बंच अफ प्लेयर्स है वो इन टीमों को फाइदा कर सके हैं देखो अगर वेस्ट इंडीज, इंगलिंड, आस्ट्रेलिया, साथ अफ्रिका और इंडिया के जादा खिलाडी है सिरलंका के अभी इसमें कम नजर आ रहे हैं इस आईपियल में तो यहीं के कोचिज और यहीं के जो सीनियर प्लेज हैं वो इसमें इन्वाल्ड है जब इसकी आॉक्शन होती है तो वो सब बैठे होते हैं तो वो जानते हैं आस्ट्रेलिया में कौन खिलाडी अच्छा खिल रहा है दक्षिन अफ्रीका के आपने एलन डॉनल्ड को रखा है तो उनको मालूम है उनके देश में कौन अच्छा खिल रहा है तो ऐसी बात नहीं है कि फ्रेंचाइजी जो है इस बारे में जानते नहीं है और यहां हिंदुस्तान में हम हमेशा चर्चा करते हैं कि हम अपने खिलाडियों को क्यों नहीं टीमों के साथ लगाते है यह एक बहुत बड़ा फैक्टर है बैराल बाद कर लेते हैं अज के इस बड़े मुकाबले की जो इस समय चल रहा है दिल्ले डेविल्स और संराइजर्स हैदराबाद के बीच आई पेल की एक बड़ी ख़वार आ रही है कि बहुत विशाल लक्षे दिया था हैदराबाद संराइजर्स में दिल्ले डेविल्स के सामने अब देखना हुगा कि इस लक्षे को कर पाती है कि ने एक सो चौरासी रानों उन्हों ने बनाए थे एक सो पचासी रानों का लक्षे दिया था जिसके जवाब में दुआदार बले बाजी कर रहा है दिल्ले डेविल्स टीम भी समय ओपनिंग साज़दारी की बाद करें तो क्वांटन डीकॉक और मुरली विजे ने शांदार अरच्छत की साज़दारी भी की थी एक सो नो पर दो अभी लेटेस स्कोर है दिल्ली का तो ऐसे में देखना हुगा कि क्या इस मैच को जीत पाते हैं तेरा ओवर के आसपास हो चुके एक सो नो रन दो विकेट के नुकसान पर बहुत बड़ी टक्कर चल रही है फिंच और वार्ण ने ताबर तोड़ पारी खेली थी संडाइजर अधरबाद की बाद करें और क्या 185 का बड़ा लक्षा है प्राप कर पाती है यह नहीं खनास आप जिस तरह से टीम होग प्रद्रशन कर रही है आपको क्या लगता है मैच किस तरफ जा रहा है देखो विकेट शान दार है और कोई भी बले बाद इस पर रुख जाए तो वो बोलर्स की धजियां उड़ा सकता है आउट फिल्ड फास्ट है और परफेक्ट सेटिंग है अगर पहली टीम के देखें पहले तीन बैट्समेन उन्हों बीस ओवर खेले एकसर चुरासी बनाए अब दो खिलाड़ी आउट हो चुके हैं पीटर सन खेल रहे हैं बड़े प्लैर है और मैं समझता हूं कि वो कमबैक कर रहे है पहला मैच खेल रहे हैं टीम में ड्रॉप हो एंग्लेंट में सुबा विकिट देख रहा था खना साब तो बिल्कुल जैसे हरे हरी शीन कहते हैं वह दिख रहे थी जो सूर्य का प्रकाश था रोशनी जो उस पर पढ़ रहे है ता ऐसा लग रहा था इसका कम्क्लीट बैटिंग पैरडाइस इसमें जूस नहीं है और वही कुछ वह सुइंग भी देखने को नहीं मिली सी मुमेंट नहीं मिली जिसका भरपूर लुस पुठा है डेविड वर्नर ने का जाया या पर पिंच ने की जाया का जाया दोनों ताबर तोड़ पारिया खेली और अब यह दो बलेबास यह अच्छा बलेबास कर रहा यह दुबाई में हो रहा है वहां पर डेजर्ट है जो बलकुल तो वहां पर मॉइस्चर होता ही नहीं तो इसलिए वो इसको पानी डाल के थोड़ा कटगर में मेरे को ला रहे दखाना साब एक तब के लिए तो मैं ही घबर आ गया था कि क्या आप पूछने वाले हैं हाँ तो आपको पता होना चाहिए कि वहां पर गास कहां से नजर आएगी आर्टिफिशल ग्रास लगाते हैं वो लेयर जो आप फूटबल के अंडर जेक्ट है यह काबलियत की बात होती है चलिए तमाब पहलूर में बात करेंगे एक छोड़ा ब्रेक लेने आई पेल फीवर में बहुत कुछ बागी है on the other side of the break, एक break झाल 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 वेलकम बेक आफटर दी ब्रेक, यो वाचिंग आई पेल फीवर सुरेंदर खना साब हमारे साथ बने हुआ है और कौन बुला सकता है शार्जा में जो पारिया इनों ने खेली थी माशायला मैना दा सेरीज रहे थे तो इन मैदानों को आप से ज़्यादा कोई नहीं जानता खना साब अब रात में बड़ी मैच होने वाली है जब मैं खेला था तो ग्रीन टाप थे तो कहने का मतला है कि मुश्किल और ज्यादा होती थी बनिस्पत कि आज आसान विकेट्स होती है जैसे कि दुवादार बलेबाजी चल रही है आज शाम में एक बड़ा मैच होने वाला चैनाई सोपर किंग्स और मुंबाई एंडियन्स के बीच में कैसे लेते हैं आप इस टकर को कैसे आखते हैं एक डिफेंडिंग चैंपियंज हैं एक पहले दफार चैंपियंज रहे हुए हैं तो उन दोनों की टकर आपको कैसे दे कर रहे हैं कि चेज करते हुए डिकॉक और विजे ने बहुत अच्छी शुरुआत किया अपकार्तिक और यहां पे अगर देखें तो यहां पे आपको जो नजर आ रहे हैं सामने राइट पे अपने मलिंगा ये गेम चेंजर होंगे मुंबाई के लिए बाच बड़े खिला और मलिंगा जो हैं उन पे मेरा काफी तवज्जो रहेगी वो तीन को फायर करना है उनके नाम बड़े और दर्शन छोटे हैं और इन कंडिशन में जहां पे पिचिस में गेंदबाजों को मदद ज्यादा नहीं मिल रही है और अगर आप लोर डाउन आते हैं जैसे पॉलार पहली गेंद से चक्का मारना होता है आपकी रेप्टेशन बहुत है तो एकस्पेक्टेशन भी बहुत बड़ी होती है आपको नहीं लगता कि जादा नीचे लेकर के आ रहे हैं पॉलार को थोड़ा उज्जा लेकर के आना चाहिए चार ये पांच पे खिलाना चाहिए क्यो बोलर ऑपोजिशन में तो वो उसको नीचे रखते हैं कि वो नीचे जाकर मार सकते हैं बट मेरे ख्याल से फ्लेक्सिबल होना चाहिए कप्तान को और कोच को आप अच्छी सिच्वेशन में तो उनको प्रमोट करो और वो और अच्छी पारी खेलें आपका रन्रेट और मैं जाओंगा मुंबई की तरफ क्योंकि दोनी पे दबाव है उनके जो अडॉप्टेट फादर है उनके ओपर काफी दबाव बना हुआ शर्नेवासन साप पे तो मैं जाओंगा जो है मुंबई इंडियन्स के लिए प्रेडिक्शन ऑफ देडे की तब बात करेंगे पहराल ब्रेन मकेलम द्वेन स्मित की आप ओपनिंग साज़ेदारी की बात करना तो इसको इन पर काफी जो है दबाव है तो इसलिए मुंबई इंडियन्स का जो है दारोमदार मैच में तकडा रहेगा ज्यादा रहेगा और टॉस भी जो है वाइटल हो सकता क्योंकि हम यहां कैसे करते हैं सेट दे टोन और गेंदबाजी की शुरुवात आप कैसे करते हैं देन एट डेथ हाव वैल्यूबोल इन डेथ और फील्डिंग इस वेरी इंपॉर्टन फैक्टर जैसे लिन ने वो क्याच पकड़ के कल जो है डिविलियस का मैच जिता दिया अपनी टीम को त तो यहां से बैट के क्या बताऊं लेकिन वहां पर इती अच्छी पिछें बनारे हैं तो थोड़ी दीमी गती की है और बैट्समन को बहुत टाइम मिलता है लेकिन गेंदबाजों के लिए भी जो स्पेनर्स हैं वो उसमें बहुत अच्छा रोल अदा करते हैं तो यहां पर बहुत चैलेंजिंग होगा बलेबाजों के लिए भी कि वो कुछ संबल के खेलें और फिर बड़े हिट लगाएं और अगर पहली गेंद से ही मारने जाते हैं तो मिस्टाइम हो सकता आपका गेंद क्योंकि धीमी गती से आता ओफ दूफ दूफ दूफिक्ट कि यह जो मैच करेंगे तभी कंटेस्ट का मज़ा आएगा देखने वालों का बिल्कुल अगर नेल बाइटर हो जाए आखरी गेंद तक चला जाए तभी जादा मज़ा आता है बहराल बात कर लेते हैं स्टार परफॉर्मर अड़े का प्रिडिक्ट कीजिए कौन होगा स्टार परफॉर्म आद नियुजिए आर्वेडरिम्स तो खनला साब समय की बहुत कमी है प्रडिक्ट्ट अफड़े का समय हो चुका है कौन सी टीम होगी जिसके साथ आप जाना चाहेंगे में मुद्वी इंडियन के साथ जाना चाहूंगा क्योंकि उनके पास जो मिक्च्चर है गेंद बाज और बलेबाजी का बहुत शानदार है और रोईच शर्मा बहुत ही बढ़िया प्लेयर है और वो नितृत जो दे रहे हैं मुद्वी इंडियन को बहुत अच्छा कर रहे हैं और मैं उम्मीद करूँगा कि मलिंगा जो हैं उनके पास वो ट्रम कार्ड होंगे केंद बाजों की बात करें तो दोनों ही टीमों के केंद बाजों में मलिंगा एक तरफ हैं दूसरी तरफ बैन हिल पना उस्पी हैं बाज जितने भी हों क्योंकि यह आउटस्टेंडिंग प्लेइस हैं आई पील के अंदर हर टीम के अंदर काबलियत बहुत है लेकिन जैसा तो कहता है कि एक टीम आप को पिक करनी है तो आज दिल कर रहा है कि आ अज स keto काई देखने हो गआ कौन सी डिफीडिये कौन सी टीम हारती कौन बासी मार ले जाता पर्रां अइ-पेल इतना यह जाज्याए नमसकार झाल में झाल